नमस्कार दोस्तों ये 15-16-17 नवंबर 2019 को राजस्तान के जेपुर में जनवादी लेखक संग और जनस्कृती मंच दुआरा आयोजित जनसाहित परवे के बारे में हम चर्चा करेंगे ये राजस्तान विश्व विद्दाले के दिराश्री शिक्षक सदन में हो रहा है दोस्तों दरेसल ये जब खयाल आया हमारे सातियों के बीच में और जब इसको परारम करने की बात आई उस समें मुल्क की हालक बहुत खराब थे गोरी लंकेश की हत्या हो चुकी थी सामपरदाइक ताक्ते बहुत मजबूत हो रही थी और लगातार साहित्य संस्कृति पर कॉर्पोरेट हमले हो रहे थे तो एक तरफ साहित्य संस्कृति पर डख्षिनपंती हमले हो रहे थे दूसरी तरफ कॉर्पोरेट हमले हो रहे थे ऐसे दोर में देश के अमन पसंद, तरक्की पसंद और जो मुल्क को और समाज को रुपांतरित करने की कोशिश करने वाले लोगों ने ये सोचा कि हम क्या करें तो हमने ये सोचा कि हम बैठे बात करें और एक समवाद को वापस समाज में स्तापित करें जिसके माद्यम से एक रुपांतर कारी प्रक्रिया चलाई जा सके जिसमें हम जनता के साथ लेखक भी जुड़ें सहस्कृति कर्मी भी जुड़ें और जनता के सवालों का जवाब दें उनसे सीखें सीखाएं और दोलों अपनी इस दोंदात्मत प्रक्रिया से चेपना का विस्तार करें तो पिछली साल जब ये आयोजन हुआ पहली बार तो ये तह किया गया कि ये प्रतिरोध की सहस्कृति पर आयोजन होगा चुकि प्रतिरोज की संस्कृती भारती समाज में और दुन्या के तमाम समाजों में जहां उत्पीडन रहा है जहां जुल्म हुए है वहाँ पे रही है और जब तक जुल्म रहेंगे तो एक न्याय की लड़ाई का एक महत्योकूल आयाम है जिसको हम साहिते संस्कृती में ख़दिक लोगों ने शेकूलर लोगों ने और जनवादी लोगों ने उसको बहुत सरा इस से हम लोगों की उम्मेद बढ़ी और इस साल हम जलियावाला बार की सहादत के सोवर्श मनाते हुए पिछले आरत में पिछले सो सालों में जो हासिल किया जो खोया पाया जो करने के लिए हम इकटे हो रहे हैं और इसमें जो जलियावाला बाग से जो रास्ते निकले थे क्योंकि जरूरी है सोचा गया ये समझा गया कि बहुत जरूरी है हम भारतिय मुक्ति संग्राम में अपनी राहे तलासें आज के इन फासिवादी इन अर्ध फासिवादी जो भी क दोस्कृति के पत्रकारिता के चित्रकारिता के निकले थे वो आज कहां है हम हम उसका एक पुनर मुल्लायंतन करें ताकि हम भारत की अगली दिशाते करने में काम ब्याब हो तो आप आए दोस्तों इंतजार है 15, 16, 17 नौंबर को शुक्रिया